कि नमस्कारा दोस्तों आज हम कंप्लीट कराटे अकाड़ीमी डूक कि करनाट का सरकार के तरफ से जो एक दस्रा पेस्टिविल के एक कंप्लीडेशन में यहां से कहीं आमारे जो एक कराटे के जो फटो है तो वो लोगोंने कुछ बाग ले आता उनमें से कुछ बच्चे है केटागरी वाइज उन्होंने जीत हासिल करके आए वे वो कौन-कौन है वो क्या-क्या मोडल लेके आए वे उसके तमाम हम जानकर आपको देने के लिए हम आपसे उन्हीं बच्चे से मुलाकत करवाएंगे हाली में जो करनाटक सरकार के तरफ से है एक शुमोगा में एक कॉमपेटिशन हुआ दसरा कॉमपेटिशन हुआ तो उनमें से आपने कौन सा मोडल हैसल के है और किस एज का कैटेगरीम बता बता झाली में एक मत मुल चाहना के लिए करनाटक सब्सक्राइब करमारी करनाटक अ давसित डाइब करिक षद्यूमपेटिशन है I have secured a silver medal and of the weight category 56 and age category under 16 and I have got many experience there. I have got a gold medal in Sumoga district, there are a lot of people in there. What's your name? My name is Sai Mongari, I have played in under 14 plus 60 kg. How did you get a gold medal? What did you get a gold medal? I got a gold medal. How did you get a gold medal? I got a gold medal. I got a gold medal. Thank you very much. What's your name? My name is Kishan Kumar Teggitkari. How did you get a gold medal? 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 Sumoga Karate competition. What category? 14 years. How are you feeling? Nice. Best of luck. How did you get a gold medal? Minus 40 kg. What medal? Silver. My name is Yurajan Magdum and I have played in 30 kg. How did you get a gold medal? Silver. What's your name? My name is Aditya Gajana Namukar and I have played in 30 kg. How did you get a gold medal? How did you get a gold medal? Very good. Your name is Aditya Gajana Namukar. What's your name? What is your name? The program is Yurajan Nagatyak Karate. The program has given a gold medal and a gold medal. You are star of gold medal. How did you get a gold medal? How does they get to gold medal? How does this role? How does this role? The fifth medal is choice for being a gold medal. How will you get to gold? How does this well? यह कोच जितेंदर काक्यतकरजी उनसे भी बात कर लेते हैं अभी हाली में जो कम्पेटिशन हुआ आपकी और हमारे बिलगम के तरफ से करनाटा के गवर्मेंट के तो जुरू सुमुगा में अर्गनाज किया गया था तो हमारे बच्चे जीत कराया आपके पास खड़े हैं त दस बरस से काम कर रहा हूं तो सबसे पहले मैं टीवी 24 न्यूज बनोगल सरकों में धन्यवाद बुलते हुए कि मैं मेरा च्छोटा सा मुलाकात में आपके सामने शेर करना चाहता हूं जो यवादसरा कराटे स्टेट टेबल कॉंपेडिशन जो श्युमोग इंडॉर स्टुडेम के अंदर हाली में संपन हो गया उस कॉंपेडिशन के अंदर 400 से 500 कराटे विज़ारती वहाँ पर भाग लिया थे उसी के साथ में हमारे बेलगम डिस्टिक जिल्ला से 20 से 25 बच्चे इस परदा में उलो ने भाग लिया था उसमें हमारे जो असोशेशन के जो बच्चे है छे गोल्ड और छे सिल्वर मिटल वो लोगों ने प्राप्त किया है तो उस कॉंपेडिशन करनाट का सरकार मैसूर दसरा उस्तों ने आउज़न किया गया था तो यह मैं चाहता हूँ यह सबसे बड़ी खुशी की खबर है कि हमारे बेल्गम डिस्टिक के अंदर जो हमारे अकडमी कंप्लिट कराटे अकडमी के तरफ से जो बच्चे उनका पराक्राम कराटे खेल में दिकाया है एक करोना महामारी के अंदर तो यह सबसे बड़ी खुशी के बात है यह पेरेंस को भी बहुत ही एप्रिशेशन हुआ है कि हमारे बच्चे कुविड के अंदर कहां पर उनका स्पोर्ट्स केरियर या एजुकेशन केरियर स्पोईल ना होते हुए वो लोग इतना परफामें इस स्पोर्ट्स को आप लोगों को करनाटक के तरफ से क्या बेनफिट मिलता हो कुछ देते हैं क्या नहीं यह तो सबसे बड़ी गंबिर सवाल बनोगर सर ने हमसे पूचा है थैंक्यू सर इस करनाटक सरकार गौवर्मेंट डिपार्ट्स गेम इस गेम में खेलने से का यूज होता है सबसे पहली बात जिस वक्त बच्चा आपका SSLC पास होके जो ग्यारावी या बारावी कक्षा के लिए वो लोग प्रवेश लेते कॉलेज कॉलेज के अंदर उस समय उसको स्पोर्ट्स कोटा के अंदर इस सर्टिपेट का इस्तमाल किया जाता है वो स्पोर स्पोर्ट्स कोटा के अंदर इस सर्टिपिकेट बहुत महत्व पूर्ना रहता है सर उसी के फायदा है या कोई फिजिकली और कुछ यह आपके कराते को से मतलब बच्चों को क्या क्या फायदा हो सकता है सर यह कॉंपिडेशन का ही नहीं है इनका वरी इंपॉर्टन इनका सब्सक्राइब करें इस स्पोर्ट्स कोटा के अंदर वह लोगों को रिजर्वर्शन मिल जाता है उनको वहां पर बदा है अभी तक गोर्मेंट इन स्टेट लेबल या नेस्टन लेबल स्पोर्ट्समेंस के लिए कॉलर्शिप का प्रविजन नहीं किया है मैं चाहता हूं क सरकार से बच्चों के लिए सल्टिफिकेट मिडल के साथ उनको कॉलर्शिप भी दिया जाए और उन्हें जो गोर्मेंट स्पोर्ट्स कोटा के अंदर जो गोर्मेंट जॉपस है उन लोगों के में उनको रिजर्व करके देना ऐसा मेरा एक बिंती है सरकार से हाली में 2017 से करनाटक सरकार और राष्ट्रिय माध्यमिक सिक्षन अभ्यान यह लोगों ने गर्ल्स कराट्रे ट्रेनिंग करके हम लोगों का हमारे डिश्टिक असोशेशन के लिए वो लोगों ने काम दिया था जबाबदरी दिया था हमारे पर और हम लोग 2017-18-19 तक हम लोग करनाटक सरकार के बेल्गम डिश्टिक के अंदर 250 स्कूल के अंदर और अब्यान कर चुके है और हाली में केंदर सरकार ने एक सूचना दिया है कि हर स्कूल हर कॉलिज के अंदर कराटे का एक लेसन एक पात्र पाल्त होना चाहिए और ओर है पुलीस डिपार्टमेंट स्पेशली लेडिस पुलीस डिपार्टमेंट के अंदर और हर टीचिंग शुरू हो चुका है अभी सुनने में आया है कि आर्मी के अंदर और कॉमबैक्ट आर्ट है आए कमपलसर कराटे एक लेसन होना चाहिए इसके अगर वो काराटे का पहले सी अगर वो ट्रेनिंग है तो उनको पस पर फिन दिया जाता है तो उसके लिए डारक्ट कोई टेस्ट ने रहेगा डारक्ट हो आगे जाए 110 पसंट उसको प्रमट करते है इस बिल्कुल सही है सरी है बहुत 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 देखेंगे तो यह जो ना आने वाले सारे बच्चों के लिए ऐसे खेल पूरी के लिए सबसे जादा प्रफेरेंस द If you like this video, kindly share this video with your friends on WhatsApp. Friends, if you love this video, click like icon. If you have any opinion on this video, provide your honest comments. If it is worth to share with others, share this video with your friends. And if you want to see more videos, kindly subscribe this channel. And don't forget to press bell icon. I'll see you next time.